हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush और इस वीडियो में बात करेंगे आज की ग्रे मार्केट प्रीमियम के बारे में, यानी 27 जून की ग्रे मार्केट प्रीमियम के बारे में। लेकिन एक बहुत बड़ा खबर निकल के आया है, एक नहीं दो बड़ी खबर है जिसको हम दोस्तों इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। एक तो इसको लेकर है कि आईपीओ कब बंद होने वाला है IDEAFORGE का, क्योंकि एक बहुत बड़ी चीज़ हुई है। क्या हुई है वो तो आपको मैं बताऊंगा ही, लेकिन टाटा टेक आईपीओ से लेकर भी एक बड़ी खबर है जुड़ी हुई, जो भी हम डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। फर्स्ट टाइम फ्रेंड्स अगर अपने चैनल को विजिट किया है, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब आप लोग कर लीजिएगा। सो दोस्तों सबसे पहले तो बात करते हैं IDEAFORGE को लेकर, हुआ क्या है और क्या एक मेजर प्रॉब्लम अब क्रिएट हो गई है। दोस्तों IDEAFORGE की जो डेट्स थी वो कुछ इस प्रकार से है कि 26 को ये खुला था, यानी कल खुला था, आज 27 है और 29 को ये बंद होने वाला था। ये जो बीच में 28 जो डेट थी वो मार्केट की छुट्टी थी, हॉलीडे थी, इसलिए पता था कि हाँ 29 को बंद होगा। लेकिन अब हुआ क्या है, बेसिकली हॉलीडे की डेट चेंज हो गई है। जी हाँ, जो मार्केट की हॉलीडे दोस्तों ट्वेंटी एट्थ ऑफ जून को होने वाली थी, यानी कल मार्केट्स की जो हॉलीडे होने वाली थी वो अब एक दिन बाद यानी ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जून को होगी। इसका मतलब क्या है कि ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जून को अब मार्केट बंद रहेगा बकरा ईद पे। बेसिकली होता क्या है, जो महाराष्ट्र गवर्नमेंट की हॉलीडे डेट्स होती है, जो वो हॉलीडेज रखते हैं, उसके हिसाब से दोस्तों स्टॉक मार्केट की भी हॉलीडेज तय होते हैं। तो महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने ये अनाउंस किया कि ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जून को बकरा ईद की हॉलीडे रहेगी। ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जून को जब बकरा ईद की हॉलीडे रहेगी तो मार्केट्स भी ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जून को ही बंद होंगे, क्योंकि मार्केट्स उसी प्रकार चलते हैं। यानी जो मार्केट्स में पहले ट्वेंटी एट्थ ऑफ जून को हॉलीडे था, अब वो ट्वेंटी नाइन्थ को शिफ्ट हो गया। तो अब ये आईपीओ क्या होगा? अब देखिए बेसिकली अभी तक इन्फॉर्मेशन सही तरीके से तो निकल के नहीं आई है, लेकिन मोस्ट लाइकली क्योंकि कल मार्केट्स ओपन रहेंगे तो हो सकता है कि कल ही इसका आखिरी दिन भी हो। फर्दर डिटेल जब आएगी तो आपके साथ शेयर कर दूंगा मैं कम्युनिटी पे टैब पे, लेकिन अभी तक जो बात निकल के आ रही है उसका अगर हम मतलब निकालें तो मोस्ट लाइकली IDEAFORGE कल बंद हो जाना चाहिए। अभी भी जैसे मैंने कहा कोई कंफर्मेशन नहीं है, बट हाँ इस बात का ध्यान रखिएगा क्योंकि मार्केट्स कल ओपन रहेंगे, कल मार्केट्स बंद नहीं रहेंगे। अब प्राइस बैंड तो दोस्तों सिक्स सेवेंटी टू रुपीज़ का है, ट्वेंटी टू शेयर्स मिलने वाले हैं, फाइव सिक्सटी सेवन करोड़ का ये पूरा इशू है। कुल मिला के जो सब्सक्रिप्शन निकल के आया है अभी तक, जो सब्सक्रिप्शन है वो तो अपने आप में बहुत ही कमाल है, धमाकेदार है, सारे वर्ड्स इसके लिए कम पड़ सकते हैं। क्यू आई बी ज़रूर अभी तक कुछ ज़्यादा पैसा नहीं लगाया, इलेवन पॉइंट सिक्स थ्री करोड़ के आसपास ही लगाया है। एच एन आईज ने ten point seven four times लगा दिया है, नौ सौ बारह करोड़ के आसपास, जिसमें से बिग एच एन आईज ने eight point seven nine, small H N Is ने fourteen point six three, retailers ने करीबन twenty four point one seven times, जी हाँ twenty four point one seven times retail category ने लगा दिया है। कंपनी के एम्प्लॉयज़ भी पीछे नहीं हट रहे, ऑलमोस्ट फिफ्टीन सिक्सटीन टाइम्स आईपीओ को सब्सक्राइब कर दिया है। कुल मिलाकर ये इशू का आज सेकंड डे है और अभी तक, अभी तो शुरुआत का एक दो घंटा ही हुआ है आज का, सेवन पॉइंट थ्री एट टाइम्स ये इशू ऑलरेडी सब्सक्राइब हो चुका है। तो एक बहुत ही अच्छा पैसा निकल कर आ रहा है। हाँ, जैसे मैंने कहा अभी आपको मैंने जो भी डिटेल्स बताई है उसका फर्दर जो भी अपडेट निकल के आएगा वो आपको पता चल जाएगा। तो सबको चैनल को सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके रखना है ताकि आपको सबसे पहले इन्फॉर्मेशन मिल सके।
दोस्तों आज से एक नया main board IPO Cyient DLM open हुआ है। Electronic manufacturing services and solutions की कंपनी है और आज से Cyient DLM का आईपीओ ओपन हुआ है। Cyient DLM Cyient की सब्सिडरी है और आज से ये इशू ओपन हुआ है, थर्टी ऑफ जून तक ओपन रहेगा। अब अगेन इसमें भी डेट्स में क्या आगे चेंजेस होता है ये भी अपने आप में इंपॉर्टेंट पॉइंट होगा देखने का, because 27, 29 और 30 डेट्स थी, लेकिन क्योंकि अब 29 को हॉलीडे रहने वाला है तो क्या ये 29, 28 में बदल जाएगी या फिर 30 को बढ़ा के आ, फिर यहाँ पे आगे तक लेके चल जाते हैं, फर्स्ट ऑफ जुलाई तक लेके चल जाते हैं। अब ये आने वाले दिनों में आपको पता चलेगा। बट दो सौ पैंसठ रुपये प्रति शेयर का प्राइस बैंड कंपनी ने तय किया है। छप्पन शेयर्स आपको मिलने वाले हैं। 592 करोड़ रुपीस का ये पूरा इशू होने वाला है, पूरा का पूरा फ्रेश इशू है। कल दोस्तों एंकर इन्वेस्टर्स ने काफ़ी अच्छा खासा पैसा लगाया है। एंकर इन्वेस्टर्स को कुल मिला के 253 करोड़ पैसा लगाया है, जिसमें अगर आप मैं म्यूचुअल फंड्स की बात करता हूँ तो इसमें ICICI Prudential, ICICI Prudential small cap, HDFC mutual fund, बहुत सारे फंड्स आए हैं। इसमें founders collective fund, ICICI Prudential, ICICI Prudential small cap, HDFC, Nippon Life, Aditya Birla, then Amansa holdings, Aditya Birla Sun Life trustee private, DSP, Tiger, so public sector pension fund, IIFL asset management limited, Tata infrastructure, LIC mutual fund. So अलग अलग टाइप की म्यूचुअल फंड्स आए हैं, बहुत ज़्यादा म्यूचुअल फंड्स आए हैं। तो कुल मिला के शेयर्स किस तरह से ऑफर किए गए, सॉरी 259 करोड़ का था, ठीक है। तो 259 करोड़ का एंकर इन्वेस्टर का पोर्शन था। क्यूआईबी को 173 करोड़ के आसपास का पोर्शन मिलेगा, एचएनआई को 86.55 करोड़ का और रिटेल कैटेगरी को 57.70 करोड़ का। कंपनी के एम्प्लॉय को 15.96 करोड़ का ऑफर जो है वो बेसिकली मिलने वाला है। तो कंपनी के एम्प्लॉयज़ के पास भी अच्छा खासा पोर्शन रहेगा। अभी तक के अगर सब्सक्रिप्शन के बारे में बात करता हूँ तो अभी तक का सब्सक्रिप्शन में क्यूआईबीज ने अभी तक कुछ खास पैसा लगाया नहीं है। एचएनआईज ने कुल मिला के 46.65 करोड़ के शेयर्स के लिए अप्लाई कर दिया है, जिसमें से जो बिग एचएनआईज है उनके द्वारा 23.34 करोड़ के आसपास एंड स्मॉल एचएनआईज के पास 23.31 करोड़ के आसपास। रिटेल कैटेगरी ने कुल मिला के 2.82 टाइम्स इस इशू को सब्सक्राइब कर दिया, 163.71 करोड़ के आसपास अभी से ही लगा दिया है। यानी रिटेल कैटेगरी तो ओवरऑल अभी से ही ओवर सब्सक्राइब हो चुकी है, जो अपने आप में बहुत ही मैसिव है। और कुल मिलाकर ये जो इशू है वो मोर देन हाफ तो ऑलरेडी भर चुका है, तो एक अच्छा खासा पैसा Cyient DLM के अंदर भी निकल कर आ रहा है। एक और आईपीओ जो जल्द ओपन होगा वो है Pkh ventures. 30 जून से 4 जुलाई के बीच में ये इशू ओपन होगा। वन फोर्टी एट रुपीज़ का प्राइस बैंड है। सौ रुपये, सॉरी, सौ शेयर्स मिलेंगे इसके अंदर कुल मिला के एक लॉट में। टोटल साइज इसकी 379 करोड़ की रहने वाली है, जिसमें से 270 करोड़ फ्रेश इशू और 109 करोड़ के आसपास का ऑफर फॉर सेल रहेगा। और इसकी भी लिस्टिंग बीएसई और एनएसई दोनों पर होगी क्योंकि मेन बोर्ड आईपीओ है। तो बिल्कुल एक्शन काफ़ी है, एक्शन के अंदर कोई भी कमी नहीं है मेन बोर्ड में, अब ये भी कह सकते हैं। और क्यों कमी नहीं है? Because दोस्तों TATA Technologies IPO को लेकर भी एक बड़ा अपडेट निकल कर आ गया है। जी हाँ, सो, क्या बड़ी खबर है? खबर बड़ी यही है कि Tata Technologies ipo को सेबी का अप्रूवल मिल गया है। अप्रूवल मतलब सेबी ने इसकी डीआरएचपी को एक्सेप्ट कर लिया है। डीआरएचपी मतलब ड्राफ्ट रेड हेरिंग प्रोस्पेक्टस जो कंपनी को देना पड़ता है, जिसको सेबी के द्वारा अप्रूव कर दिया गया है। और टाटा टेक ipo होने वाला है टाटा ग्रुप का। आफ्टर 19 इयर्स कोई ipo टाटा ग्रुप का निकल कर आ रहा है, वो होगा Tata Technologies. तो बिल्कुल जल्द अब इसके ऊपर नज़र रखना है। अब देखते हैं कंपनी आरएचपी कब फाइल करती है और आरएचपी जब फाइल कर देगी तो बिल्कुल इसी समय ये इशू आ जाएगा। मान के चलिए आने वाले समय में, यानी इस अगले महीने के अंदर most probably Tata tech IPO open हो सकता है। इसके चांसेस काफ़ी ज़्यादा हाई है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं ग्रे मार्केट पे। तो ग्रे मार्केट में अल्फा लॉजिक इंडस्ट्रीज़ की कोई ग्रे मार्केट नहीं है, बट ये एसएमई इशू तीन जुलाई को ओपन होगा। सिनोप्टिक्स टेक्नोलॉजीज एसएमई इशू है, दस परसेंट के आसपास का gmp चल रहा है। ये इशू भी ओपन होने वाला है तीस जून से पाँच जुलाई के बीच में, तो इसके ऊपर भी नज़र रख सकते हैं। अगला आता है त्रिधिया टेक, पाँच रुपये के आसपास का ग्रे मार्केट है, बारह परसेंट के आसपास का प्रीमियम है। ये इशू तीस जून से पाँच जुलाई के बीच में ओपन होगा। P K H ventures IPO grey market ज़रूर कुछ खास नहीं दिख रही है, पाँच परसेंट के आसपास, लेकिन सात रुपये के आसपास की देखते ग्रे मार्केट है, देखते कितना बढ़ सकती है, बट अभी तो कुछ खास ग्रे मार्केट नहीं है Pkh ventures की। ग्लोबल पेट इंडस्ट्रीज कोई ग्रे मार्केट नहीं है, फोर्टी नाइन रुपीज़ का इशू है, ये ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जून से ओपन होगा मार्केट्स में। पेंटागन रबर अच्छी खासी ग्रे मार्केट चल रही है, इशू ओपन है, thirty two point eight six percent के आसपास का gmp है, तेईस रुपये के आसपास का ग्रे मार्केट एग्जैक्ट अगर हम देखा जाए, और ये इशू तीस जून को बंद होगा, याद रखिएगा एसएमई इशू है। अगला आता है Cyient D L M, ninety five rupees के आसपास ही ग्रे मार्केट चल रही है, ऑलमोस्ट पैंतीस छत्तीस परसेंट के आसपास का प्रीमियम है, जो अपने आप में बहुत शानदार है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये इशू आज से ओपन हुआ है, आपको पता ही है। Ideaforge grey market is now at almost eighty percent, eighty percent से भी ऊपर निकल चुकी है ग्रे मार्केट, जो अपने आप में इंप्रेसिव है, काफ़ी इंप्रेसिव है। फाइव फोर्टी रुपीज़ की ग्रे मार्केट है और आज इस इशू का सेकंड डे है, जैसे मैंने कहा डेट्स आगे बता दूंगा कि कब ये बंद होने वाला है। Green chef technology, green chef appliances जो आज बंद होने वाला है, ग्रीन शेफ अप्लायंसेस भी दोस्तों एक बहुत इंपॉर्टेंट ipo होने वाला है, जो आज बंद हो जाएगा, एसएमई का है, पचपन परसेंट के आसपास का gmp है, तो बिल्कुल इसके ऊपर नजर रख सकते हैं। आज आखिरी दिन है, ये बात ध्यान रखिएगा। एटी सेवन रुपीज़ का प्राइस बैंड है। मैक्स एंड रिटेल कोई ग्रे मार्केट नहीं है और लग भी नहीं रहा कि कुछ यहाँ पे खास हो रहा है, बट ठीक है, ये भी इशू आज बंद होने वाला है। एस एन स्पेशलिटी फिल्म्स, ये भी एक अच्छा एसएमई इशू है जो आज बंद होने वाला है। फिफ्टी वन रुपीज़ के आसपास का ग्रे मार्केट है, फोर्टी एट परसेंट के आसपास का प्रीमियम है, जो भी अपने आप में बढ़िया है। बाकी कोई भी ipo का खास ग्रे मार्केट नहीं है। एच एम एग्रो का करीबन बारह रुपये के आसपास का ग्रे मार्केट चल रहा है, जो भी कुछ खास नजर नहीं आता है। चार जुलाई को इसकी लिस्टिंग है। तो इस वीडियो में तो इतना ही था। होपफुली आपको वीडियो अगर लगा तो लाइक कर देना, चैनल से पहली बार जुड़ो सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends watching this video.